So Hello Friends, Welcome Back To My Channel I hope आप लोग बहुत अच्छो pillar होंगे और एकदम मुस्ट होंगे दोस्तो आज हम लोग बहुत ही खतर्नाक mission पर जाने वाले हैं और बहुत ही खतर्नाक आज कांभी करने वाले हैं तो दोस्तो यहां पर हम लोग सबसे पहले आज हम लोगा रोफीरों का आखरी दिन या सबसे ताकतवर दिन होगा तो इसलिए ये सबसे पहले आज अपने घर को अंतीम बार या एक खास मिसन के जाने का बाद ये बच्चे या ना बच्चे ये तो इसको भी पता नहीं रोफीरों को भी तो चलिए इसे देख लेते हैं अगर ये बचा तो बहुत ही खतरनाक डंजरिस काम करने वाला है अगर नहीं बचा तो ये भी नहीं जानता क्या करने वाला है तो यहाँ पर ये सबसे पहले अपने घर का सैर कर लिया और सारे चीज़े देख लिया है अब इसको जने बहुत ही खतरना काम करने इसके लिए इसके पास बहुत ही ज़ादा पावर्स चाहिए जो इसको पास है नहीं पर यह पता नहीं कौन सी दुनिया में से यह फिल्म देख कर लिया है कि बोल रहा है कि मैं तपस्ष्य करूंगा और उससे यह पावर कलेक्ट करेगा पर ऐसा होता है या नहीं यह इसे भी पता उरिजिनल में बस एक कहा हुआ सुना है पर यह फाई साब या अनदर कोई भी बेक्टी इससे यहीं बोला है कि हाँ यह सब होता है पर इसके लिए यह सब क्या बोले कि यह करने के लिए सबसे तुम्हें यूनिक काम करना पड़ेगा या यूनिक तपस्ष्य करना पड पस्ष्य करने वाला है और यह सब moral conve do kis KAR कसे और यह balance you say यह इससे करने वाला है यह सब को पता है कि कोई भी इनसान संदर नहीं टिकता पर यह क्या कर पाएगा और यह मर जाएका यह इसे भी नहीं पता है तो यह चलिए जा रहा है यह अब जाएगआ कि यह सब इसको बोल आए और ये अनंत गहरायूं से पहले ये बहुत ही दूर जाएगा इससे कोई देख भी ना पाए इतना दूर तो देखिए यहाँ पर इसका कुछ अलगी नजारा होने वाला है तो ये आ गया ये पानी का गहरायू के अंदर ये बीच में अब ये पानी के अंदर जा रहा है और तपस्या करने के लिए बैठ रहा है तो देखे इसको मतलब इतना सारा पानी के अनंत गहरायों में यहाँ पर देखे यह तपस्या कड़ी तपस्या कर रहा है पर अभी तक इसको कोई भी डिप्लाई नहीं मिला और यह मुझ से खुन भी बिगरायां पर देख रहे हैं कि कोई आता है भगवार वगेरा यह ऐसा मानने लगाए पर अभी तक जब तक मरा नहीं है जब तक यह करेगा यह क्या यह रूफिरो कहां आ गया यह पता नहीं कौन सी यूनिवर्स में आ गया और यह सारा गैंग्स्टर वगेरा की बीच में कहां से आ गया फिर तो मैं यहां पूर हूँ रो फिरो तुम्हारे में तबस्या से प्रसंद हुआ बूलो तुम्हें क्या चाहिए क्या मैं सच में यह सुन रहा हूँ कि आप यहां पर है हा रो फिरो तुम्हें सच में सुन रहे हो कि मैं यहां पर हूँ तो ही वगवार मुझे इतना सक्ती दो, इतना सक्ती दो, मैं वो बिग बोस को थोड़े ही दिर में मैं खत्म कर सको, वो पूरे दुनिया को बरबाद करने में लगा हुआ है ये लुद तुम्हारी सक्तिया, लेकिन ये याद रखना है कि तुम उसे बिग बोस को तभी खत्म कर पाओगे, जब तुम कोई भी बुराई नहीं किये हो गया ठीक है, मैं इस बात को ध्यान में रखूँगा अगर तुमने कोई भी बुराई किया होगा, तो तुम्हारा सक्तिया वही पर खत्म हो जाएगे, और तुम भी मारे जाओगे, ये बात याद रखना धन्यवाद भगवान जी, मुझे ये सक्तिया देने के लिए आप चले दूस्तों हम जल्दी से चलते हैं बिग बॉस के पास और उसको उसका और कार दिखा देते हैं और वो बिग बॉस आ रहा है, तो मैं क्या करूँ उसे मैं बॉम भ्लास, ओ नो ये क्या वह मुझे तो नहीं लगा और आखिरकार मैं मरी गया क्योंकि मैंने वो दो इंसानों को मारा है और मेरा तपस्या तो फेल हो गया क्योंकि मैंने जिस मकसद से वा किया था वो नहीं हो पाया इसके लिए मैं अगले समय बहुत ही डेंजर्स तपस्या करूंगा और मैं ये सब नहीं बोलूँगा कि मैं कोई पाप नहीं कहूं क्योंकि मैंने बहुत लोगों को मारा है तो इससे चलिए मैं बाहर निकलूँगा मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट पार्ट में तब तक के लिए बाई बाई